नमस्कार पांचवा और आखरी टेस्ट मैच शुक्रवार से शुरू हो गया है ओवल में इस टेस्ट मैच को भारत के लिए अच्छे बहुत महत पूर्ण बारा जा रहा था लेकिन मुझे नहीं लगता इस मैच में भारत के लिए बहुत कुछ बाकी है जी हाँ पहले दिन का स्कोर आप देखने के बाद यही सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ऐसे टेस्ट मैचों में टोस की बहुत एहमियत होती है विराट कोली लगातार पांच भी बार टोस हा रहे है इसमें विराट का कोई दोश नहीं है लेकिन किस्मत जो रूट के साथ है जो रूट चार जो रूट ने सिर्फ एक बार टोस जीत कर भारत को बल्लेबाजी के लिए बुलाये था और वो ही मैच इंगलेंड हार गया था लेकिन इस बार जो रूट ने ऐसी कोई गलती नहीं की और उन्होंने खुद बल्लेबाजी चुनी भारत की टीम में जैसे की उमीद की जा रही थी दो बदलाव होए है अश्विन और हार्दिक पांडे की जगए हनुमार विहारी और पूरे दोरे पर बैंच पर बहर बैठे रहे रविंदर जड़ेजा को टीम में बुलाया गया और रविंदर जड़ेजा ने देखिए अपनी एहमियत को साबित कर दिया पूरे दिन में 24 ओवर तक उन्होंने पसीना बाया और पहला विकेट दिलवाया भी रविंदर जड़ेजाने जेनिंग्स के रूप में लंच से पहले एक ही विकेट गी रहा था इंगलेंड का और ये विकेट जड़े जने लिया था कुक जो कि अपना लास्ट मैच खेल रहे हैं उन्होंने बहुत शांदार बल्ले बाजी की और लंच से चायकाल के बीच इंगलेंड ने कोई विकेट नहीं खोया एक सो तैंतीस रन पर एक विकेट था चायकाल के समय स्कूर उसके बाद एक तम से मैच पलटा जैसे की इंगलेंड में नेचर है सारे सेस्ट मैचेज में जो लास्ट का सेशन है उसी में सारे विकेट गिरते हैं आज भी छे विकेट गिरें छे विकेट में फास्ट बोलर्स एक ही ओवर में लिये टी के बाद, उसी ओवर के बाद सारा मैच का रुख बदला, इतना सब हो जाने के बाद भी, इस मैच में मुझे उम्मीदे क्यों नहीं नजा रहा है, उसकी वजह में आपको बताता हूँ, इस मैच में भारत को, इंगलेंड को कम से कम 200 अन तक तो रोकन रन की लीड चाहिए होगी, जो कि बहुत मुश्किल नजर आ रहा है, हाला कि भारतिय बैटिंग यह कर सकती है, लेकिन इस बार यह होता हूँ नजर नहीं आ रहा, क्योंकि विराट कोली के लाबा कोई भी बल्लेबाज रन स्कोर नहीं कर पा रहा है, केल राहूल भी है, शि लेकिन उसके बाद भी मुझे नहीं लगता कि भारत साड़े तीन सो रन इसमें स्कोर कर सकता है, इस मैच का फैसला भी चार दिन के अंदर ही होने जा रहा है, इससे जादे यह मैच नहीं चलेगा, अगर भारत ने सो रन की बढ़त पहली इनिंग में ली, तो इस मैच में तो हाड ही सकता है, ड्रॉ तो इंगलेंड में कोई टेस्ट मैच होगी नहीं रहा है, कुल मिला कर किस्मत कोहली का साथ देती नजर नहीं आ रही है, लगतार पांचवा, टॉस हार गय, इससे पहले मार्क टेलर जब एशेज सीरीच खेल रहे थे, तब आस्टेलिया की कैप् वह करते थे, उन्होंने पांच टॉस लगतार जीते थे, ये भी एक रिकोर्ड है अपने आप में, अब देखते हैं कि कल का मैच कैसा होता है, कल के मैच पर काफी कुछ निरबर करेगा, बारत कितनी जल्दी उन्हें आउट करेगा, और कितनी जल्दी रन बनाएगा, इंग सकतार